Hello friends, welcome to Simplified Civil Services. इस सेशन में हम लोग यूपीएससी के रिजल्ट के बारे में चर्चा करेंगे। prelims का result अभी शाम को आया है और उसके बाद हमें अलग-अलग ट्रेंड्स देखने को मिल रहे हैं। इस वीडियो में हम लोग अनुमानित cutoff की बात करेंगे कि cutoff क्या रहा है, किसके आसपास है, हमने जो cutoff दिया था उससे जो अनुमानित cutoff है वो कितनी दूर है, कितना पास है, इन सारी चीज़ों पर बातचीत करेंगे, ट्रेंड्स को समझेंगे, बच्चों के कैसे मार्क्स आ रहे थे, किन का सिलेक्शन हुआ है और किन का सिलेक्शन नहीं हुआ है। सबसे पहले जो हमारा लास्ट वीडियो था एक्सपेक्टेड cutoff का, उसमें मैंने आपको सारी कोचिंग के कट ऑफ्स बताए थे। उसके बाद फिर हम लोगों ने एवरेज आउट करके अपना cutoff दिया था। अगर आप कोचिंग्स की देखें, Vajiram Ravi, next I A S, P W only I A S, Edukemy, Rao I A S, study I Q, target U P S C, by and large ये सारे के सारे क्या हैं, 95 के अराउंड cutoff बता रहे हैं। अब हम लोगों की बच्चों से बात हुई है, जो बच्चे हमारे लगातार कांटेक्ट में हैं, उन्होंने बताया है बहुत सारे बच्चों का सिलेक्शन नहीं हो पाया है। वो लोग हमारे से काफ़ी इंटरेक्ट कर रहे हैं। उनका ये कहना है कि सर 95 मार्क्स आ रहे थे मेरे, कन्वर्ट आईएएस की उन्होंने अपनी की भेजी थी, है ना, जब फाइनल मार्कशीट थी अलग-अलग कोचिंग के हिसाब से उन्होंने वो भेजा था और उसके हिसाब से 95 के अराउंड उनके मार्क्स थे, 96, 97, और उसके बावजूद भी ऐसे बच्चों का नहीं हुआ है। तो हमने कहा कि यार सी सेट में हो सकता है आपका रुका हो, लेकिन उन्होंने बताया सर सी सेट में भी मेरे 120 से ऊपर नंबर आ रहे थे, तो ऐसा तो बिल्कुल नहीं हो सकता कि आपके 120 आ रहे हो और सडनली आपके 67 हो जाए, तो इतनी डिस्क्रिपेंसी तो पॉसिबल नहीं है। उसके बाद हमने कुछ और बच्चों से बात की और उनका ये कहना है कि 85 से 90 के बीच में आ रहे थे, है ना, एक बच्ची के, और उसका सिलेक्शन हुआ है यूआर कैटेगरी में। तो ये जो हमें ट्रेंड्स देखने को मिल रहे हैं, डिस्क्रिपेंसी देखने को मिल रही है, इससे एक चीज़ कंफर्म और क्लियर है कि काफ़ी सारे जो कंट्रोवर्शियल क्वेश्चन थे उस पे डिपेंड कर रहा है कि कौन बच्चे इन हैं और कौन बच्चे आउट। जिनका 100% सिलेक्शन हुआ है उनके मार्क्स 98 से 102 के आसपास रहे हैं। जिनने 3 डिजिट नंबर आए हैं जिन बच्चों के, उनका 100% सिलेक्शन हुआ है। कंट्रोवर्शियल क्वेश्चन को ले लें या फिर कंट्रोवर्शियल क्वेश्चंस को छोड़ भी दें, उसके बाद भी उनके मतलब, अ, सिलेक्शन उनका लिस्ट में नाम है। तो हमें एक ट्रेंड ये देखने मिला है, अगर आपके 3 डिजिट मार्क्स हैं तो आपका 100% लिस्ट में नाम है। इन केस आपके मार्क्स 85 से 95 है तो ये डिपेंड कर रहा है कि आपके जो कंट्रोवर्शियल क्वेश्चन है आपके फेवर में गए हैं या आपके अगेंस्ट में गए हैं। कई बार बच्चे क्या करते हैं, किसी आंसर की में कोई सही है, किसी आंसर की में कोई सही है, दोनों को सही मान लेते हैं और इस कारण से भी उनके मार्क्स 95 और थोड़े से है ना खुश हो जाते हैं, थोड़ा झूठ भी बोल देते हैं, तो इस तरीके की भी चीज़ें करते हैं। लेकिन हमारे जो बच्चे हैं जो हमसे इंटरेक्ट कर रहे थे, उन्होंने फ़ोटोज़ भेजी थी अपने कन्वर्ट आईएएस की मार्कशीट की और क्लियर कट दिख रहा था कि उनकी 96 टू 98 मार्क्स आ रहे हैं, उसके बावजूद भी उनका नहीं हुआ है। तो कहीं ना कहीं जो आपके कॉन्ट्रोवर्शियल क्वेश्चंस हैं, जैसे कि रेड सी वाला, फ्लाइंग फॉक्स वाला, एलएएफ वाला, इस तरह के जो कंट्रोवर्शियल क्वेश्चंस थे, इसका बहुत बड़ा रोल रहा है। अगर कुछ लोगों के फेवर में ये चीज़ गई है तो उनका सिलेक्शन हो गया है। तो हमारे हिसाब से कट ऑफ रिलेटिवली हाई रहा है। ऐसा इसलिए भी है क्योंकि एससी और एसटी के जो बच्चे हैं उनका सिलेक्शन नहीं हो पाया है 82 और 84 के अराउंड मार्क्स आने के बाद भी। अगर 92 कट ऑफ जाती है, 2020 में जो कट ऑफ थी 92.5 थी, तो एससी की जो कट ऑफ थी वो 74 से 76 के लगभग थी। तो अगर बच्चों के 80 मार्क्स आने के बाद, आने के बाद भी अगर उनका नहीं हो रहा है तो कहीं ना कहीं ये कट ऑफ 92 से तो ऊपर दिखाई दे रही है, है ना। और अगर आपके फेवर में क्वेश्चंस गए हैं और आपके मार्क्स 92 से थोड़े से ऊपर हैं तो आपका सिलेक्शन हुआ है। एक और ट्रेंड देखने के लिए मिला है, अगर आप जितने भी कंट्रोवर्शियल क्वेश्चन है उसको हटा दें और आपके मार्क्स कितने हो रहे हैं, 90 प्लस हो रहे हैं, तो आपका सिलेक्शन 100% होगा। हमने बहुत सारे बच्चों से बात की, उन्होंने बताया कि सर मैंने सारे कंट्रोवर्शियल क्वेश्चन हटा दिए थे, उसके बाद मेरे मार्क्स 90 प्लस बन रहे थे, इन सारे बच्चों का सिलेक्शन हुआ है। अब ये हो सकता है कि इनके एक दो कंट्रोवर्शियल क्वेश्चन सही हो गए हों, बिल्कुल हो सकता है, है ना। एक दो क्वेश्चन सही हुए तो सीधे-सीधे आपके कितने मार्क्स बढ़ जाएंगे, पाँच साढ़े पाँच के आसपास, और 95 से ऊपर आ जाएंगे ये सारे बच्चे। तो हम लोगों ने जो कट ऑफ प्रिडिक्ट की थी 96, 97 के अराउंड, बिल्कुल कट ऑफ इसी के आसपास रहने की चांसेस हैं। बस ये किस पे डिपेंड कर रहा है, 95, 96 यूपीएससी की आंसर की से, है ना। हमारी आंसर की से बहुत सारे बच्चों के 98 मार्क्स आए हैं और उनका सिलेक्शन हुआ है। तो हमारी आंसर की के हिसाब से जो हमारा कट ऑफ 97 था यार, वो काफ़ी सही हमें दिखाई दे रहा है। सो, अगर आपको याद हो तो अरुणेश ने कट ऑफ 97 के अराउंड बताई थी और मैंने कट ऑफ 90 92 के अराउंड बताई थी। तो अभी मुझे ऐसा लग रहा है कि अरुणेश सिंघल का कट ऑफ ज़्यादा क्लोज होगा, 95 के अराउंड कट ऑफ होने के चांसेस ज़्यादा हैं, 90 के अराउंड कट ऑफ होने के चांसेस कम लग रहे हैं। जिस तरीके से बच्चों के फीडबैक आ रहे हैं उससे हम लोग ये कह सकते हैं। होपफुली ये एनालिसिस आपके लिए हेल्पफुल रहेगा। Thank you and enjoy your day.